Hi and welcome to my channel ARK:The Flavours of Life. आज मैं आपको अपने गार्डन के कुछ ऐसे सकुलेंट से मिलवाऊंगी जिनको मैंने एक ट्रे में अरेंज करके एक सुंदर सा succulent गार्डन बनाया है, जिसको हम Tray Garden भी कह सकते हैं। तो चलिए शुरू करते हैं, मैंने इसको किस तरह से बनाया है और इसके बारे में हल्की फुल्की जानकारी। Succulent ट्रे बनाने का एक फ़ायदा ये है कि हमारे बहुत सारे succulent harsh climatic condition, excessive rain या एक्सेसिव हीट से भी बच जाते हैं। हम इसको जहाँ चाहे वहाँ पर रख सकते हैं। तो इसके लिए मैंने एक शंख की जो शेल टाइप का जो पॉट है या कंटेनर है वो लिया है और इसको मैं नीचे ठीकरी से ढक दूंगी। और ये मैंने लिए हैं जो हमारे गमले होते हैं उनके छोटे-छोटे टुकड़े, और उसके बाद पहाड़ों में जो बड़े-बड़े पत्थर होते हैं उनको क्रश करके उसके टुकड़े, फिर ये सैंड, उसके बाद ये गार्डन सॉइल मैंने लिए और उसके बाद मैंने ये लीफ कंपोस्ट लिए। इन सब का मैंने बराबर इक्वल पोर्शन लिया है। और ये थोड़ी सी बारिश की वजह से हमारे यहाँ कल परसों बारिश हुई थी जिसकी वजह से गीला हो गया है। और इसमें मैंने एक चम्मच के करीब साफ फंजीसाइड मिला दिया है ताकि जो फंगस अगर इसमें है तो वो उसमें से हट जाए। अच्छी तरह मिक्स करने के बाद ये सॉइल कुछ इस तरीके से हो गई। जो इसमें हमने गमले के टुकड़े मिलाए हैं या आप ईंट के टुकड़े भी मिला सकते हैं। इस तरह से हम इसको एक अच्छी सी परफेक्ट succulent के लिए सॉइल हम इसमें तैयार कर सकते हैं। अब इसको मैंने अच्छी तरह से ये जो मैंने सॉइल का मिक्सचर बनाया उसमें मैंने भर दिया है। और अब मैंने तरह तरह के succulent मेरे पास जो भी अवेलेबल थे वो मैंने लेकर के यहाँ पर निकाल दिए हैं ताकि मैं इनको अपने इस ट्रे में अरेंज कर सकूं। तो चलिए अरेंज करना शुरू करते हैं। ये हवार्थिया या जेब्रा प्लांट है, इसमें फ्लावरिंग हो रखी है। ये मेरा पूरा ट्रे भर गया है। इसमें से मैं एक हवार्थिया निकाल लूँगी जिसको कि मैं अपने इस Tray Garden में जो ये शंख की शेप में है उसमें मैं लगाऊंगी। ये रहा ये हवार्थिया या जेब्रा प्लांट हम इसको कहते हैं। और ये अलग-अलग succulent है, मैं इसमें इसको अरेंज करूँगी। तो चलिए शुरू करते हैं। तो सबसे पहले हम इसमें लगाएंगे जेब्रा प्लांट। इसके नीचे की पत्तियां मैं हटा दूंगी और ताकि इसको अच्छे से हम नीचे जड़ सहित हम इसमें नीचे डाल सकें। नीचे की पत्तियां कवर कर हटाने के बाद मैंने इसको लगा दिया है। और ये मेरे पास एक पहाड़ों से लाया हुआ एक छोटा सा पत्थर का टुकड़ा था, वो मैंने इसमें थोड़ा सा ब्यूटी ऐड करने के लिए इसमें लगा दिया है। और इसके पीछे जो मैंने प्लांट लगाया है उसको हम ब्लू चॉक स्टिक प्लांट या सिनिसियो रिपेंस कहते हैं, वो भी मैंने लगा दिया है। और उसके बाद ये जिपर प्लांट के छोटी-छोटी जो ये लीव्स स्टेम्स है वो मैं इसमें पीछे से लगा दूंगी। ये ग्रीनरी के लिए बहुत ही सुंदर लगता है। अब क्योंकि अधिकतर मेरे succulent ग्रीन कलर के हैं तो इस ट्रे में कलर ऐड करने के लिए मैं इसमें येलो कलर के पेबल्स लगा रही हूँ। आधा पोर्शन इस साइड का हो गया है। अब मैं इसके दूसरे साइड को डेकोरेट करूँगी। तो इसके लिए सबसे पहले मैंने इसके लिए एक succulent लिया है जिसे हम एओनियम कहते हैं, उसको मैंने लगा दिया। थोड़ा सा ये बड़ा लग रहा है, ऊंचा लग रहा है, तो इसका मैं थोड़ा सा नीचे से पत्तियां हटा के साइज छोटा कर दूंगी। उसके बाद मैंने ये जेली बीन succulent, एचुवेरिया और उसके बाद फिर मैंने एक और succulent लगाया है जिसे हम डंस कैप या ऑरो स्टैचिस कहते हैं। और इसके हर लीफ के नीचे से छोटे-छोटे बेबी प्लांट्स निकलते रहते हैं, उनको भी मैं इसमें अरेंज करूंगी।
तो अब देखिए इस साइड भी इसका पूरा हो गया है और अब मैं इसके जो बेबी प्लांट्स हैं उनको इस साइड में one by one yellow pebbles के साथ अरेंज करूँगी। तो ये एक साइड इसकी पूरी तरह से अरेंज हो गई है। अब दूसरी तरफ़ को थोड़ा सा कलर ऐड करने के लिए यहाँ पर मैंने इसी के पीछे की साइड पहले ये ग्रीन कलर के जो सकुलेंट्स हैं, इनका नाम तो मुझे नहीं मालूम, ये मैं लगा दूँगी। लीफी सकुलेंट ये हैं। इनकी ट्विग थोड़ा सा मैं कटिंग करके छोटी कर दूँगी और अब एलोवेरा की एक वैरायटी जो मैंने इसमें लगा दी है। उसके बाद इसमें ये सीडम की एक वैरायटी है जिसकी नीचे की लीफ मैं थोड़ी थोड़ी हटा दूँगी और इसको भी मैं ब्लू पेबल्स पहले लगाऊँगी और उसके बाद फिर मैं इनको अरेंज करूँगी। तो देखिए मैं किस तरह से इनको अरेंज करती हूँ। पहले मैं यहाँ पे कलर ऐड करने के लिए छोटे छोटे पेबल्स में मैंने ब्लू कलर कर रखा है, उनको मैं एक लाइन से अरेंज कर दूँगी और उसके बाद ये जो सीडम की वैरायटी है इसके नीचे की लीफ हटा करके वन बाई वन छोटे छोटा करके मैं इनको यहाँ पर लगा दूँगी। अब जो ये बीच का पोर्शन है, इसमें मैं छोटे छोटे ये जो मार्बल के स्टोन्स होते हैं, उनसे मैं इस जो सॉइल वाला पोर्शन है, इसको पूरी तरह से कवर कर दूँगी, ताकि इसमें सॉइल दिखाई न दे। इसको पूरी तरह बनाने के बाद इसमें स्प्रे से जो है वो वाटरिंग करनी चाहिए और वो भी once in a week sufficient होती है, क्योंकि सकुलेंट को हमें ज़्यादा पानी नहीं देना पड़ता। इस तरह से आप एक Succulent Tray Garden बना सकते हैं और चाहें तो आप किसी थीम बेस में भी इसको बना सकते हैं। मैंने तो सिर्फ सकुलेंट को अरेंज किया है। अगर आप थीम बेस बनाएँ और इसमें टॉयज़ या कुछ इस तरह के अरेंजमेंट लगाएँ तो ये बहुत ही खूबसूरत लगता है। तो आप इसे चाहे तो किसी को अपने नियर एंड डियर वंस को गिफ्ट भी कर सकते हैं या फिर अपने घर में भी Tray Garden बना करके आप इसे सजा सकते हैं। ये Tray Garden आपका कई साल चल जाता है, डिपेंड करता है कि आपने कौन से सकुलेंट उसमें चूज़ किए हैं। आशा है मेरा ये सकुलेंट का Tray Garden आपको पसंद आया होगा। Thanks for watching.